हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं विवेक फ्रॉम FinTaxPro, जहां पर हम बात करते हैं फाइनेंस एंड Taxation की। आज के सेशन में डिस्कस करने वाले हैं इनकम टैक्स से जुड़ी हुई एक बहुत ही बड़ी अपडेट। जी हां, सीबीडीटी ने अनाउंस कर दिए हैं इनकम टैक्स रिटर्न के नए फॉर्म्स। एक कॉमन यूटिलिटी ITR 1 से लेकर 6 तक आपकी होगी और उसके अंदर ही आपको सेलेक्ट करना होगा। तो जो आपके डिफरेंट फॉर्म हुआ करते थे ITR 1 से लेकर 7 तक, उसके साथ में आपको एक कॉमन यूटिलिटी भी देखने के लिए मिलेगी। क्या ये प्रपोज अमेंडमेंट है, किस तरीके से ये फॉर्म रहेंगे, अभी ये प्रपोजल आया है सीबीडीटी की तरफ से, ये पूरा प्रपोजल समझेंगे आज के सेशन में, ध्यान से समझिएगा। अगर आप एक टैक्स प्रोफेशनल हैं तो आपके लिए आज की वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रहने वाली है। चलिए विदाउट एनी फर्दर do चलते हैं स्क्रीन पर, स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। सो गाइस, सबसे पहले तो अगर आपने अभी तक हमारे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो जल्दी से ज्वाइन कर लो। 5000 सब्सक्राइबर्स हमारे telegram channel पर भी होने वाले हैं, जहां पर आपको सबसे पहले अपडेट मिल जाती है। सर आज मॉर्निंग में ही हमने ये शेयर कर दिया था। यहाँ पर आप देखोगे मॉर्निंग में मैंने पूरी जो प्रेस रिलीज है, प्रेस रिलीज सीबीडीटी की तरफ से आई थी, वो शेयर कर दी थी। और इसी से रिलेटेड हमारी वेबसाइट news dot FinTaxPro dot in पर आपको एक आर्टिकल भी मिल जाएगा। समझते हैं किस तरीके के नए ITR के फॉर्म हैं, क्या क्या चीज़ें आपको इसके अंदर देखने के लिए मिलेंगी। सो गाइज आ चुके हैं वेबसाइट के ऊपर, चलिए समझते हैं क्या क्या पॉइंट्स सीबीडीटी ने प्रपोज किए हैं। यहाँ पे ध्यान से देखिए, सीबीडीटी ने प्रपोज किए हैं common ITR form. Now नाम से आपको पता चल जाएगा ये क्या चीज है। Common ITR फॉर्म्स है। Common ITR form अभी तक हमारे पास क्या है, 7 ITR के फॉर्म्स होते हैं। ITR 1 से लेकर 4 तक इंडिविजुअल के लिए होता है, ITR 5 जो होता है वो एलएलपीज के लिए होता है और एओपी बीओआई के लिए होता है, ITR 6 कंपनीज के लिए होता है और ITR 7 जो होती है एओपी बीओआई एक्सेट्रा के लिए, जो ट्रस्ट वगैरह होते हैं, चैरिटेबल इंस्टीट्यूशंस होते हैं, उनके लिए ITR 7 होती है। तो ये 7 ITR बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाते हैं, कभी कभार इंडिविजुअल को समझ में ही नहीं आता कि कौन सी ITR चूज करें, कौन सा फॉर्म चूज करें, जिसकी वजह से आई रिटर्न जो है वो डिफेक्टिव रिटर्न हो जाती है। तो इन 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 इश्यूज को ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट ने, सीबीडीटी ने सोचा कि क्यों ना एक कॉमन यूटिलिटी लेके आया जाए ITR 1 से लेकर 6 तक, जहां पे आपसे पूछा जाए कि आपकी सोर्स ऑफ इनकम क्या है, उसके बेसिस पर आपकी ITR जो है वो फाइल की जाए। जैसा कि अगर आप अगर आप एक हमारा सॉफ्टवेयर होता है कॉम्प्यूटेक्स पे अगर आप काम करते हैं तो कॉम्प्यूटेक्स में आपको ये झंझट लेने की, टेंशन लेने की जरूरत नहीं होती कि कौन सा फॉर्म जाएगा, आपको जस्ट डिटेल डालनी है, फॉर्म अपने आप यूटिलिटी सेलेक्ट कर लेती है। तो कुछ उसी टाइप का जो है यहाँ पर कॉमन यूटिलिटी आने वाली है। समझते हैं क्या क्या पॉइंट इस कॉमन यूटिलिटी के अंदर, इस प्रेस रिलीज के अंदर सीबीडीटी ने बोला है। तो सीबीडीटी हैज पब्लिश्ड, ध्यान से समझते हैं अब, CBDT has published an exposure draft of the proposed common income tax return form which will merge all existing income tax form except ITR 7। तो ITR 7 जो होती है चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन और ट्रस्ट के लिए, उसको छोड़ के ITR 1 से लेकर 6 तक जो ITR 1 से 4 इंडिविजुअल, 5 LLP, ITR 6 company, इन सभी के लिए मर्ज करने जा रही है जी। एक यूटिलिटी बनाएंगे जिसमें सारे फॉर्म्स मर्ज हो जाएंगे। ध्यान, अगर आप कॉम्प्यूटेक्स पे काम करते हो तो आपको पता होगा कि कॉम्प्यूटेक्स पे इसी तरीके से काम होता है। आपको इन्फॉर्मेशन देनी होती है, यूटिलिटी अपने आप सेलेक्ट कर लेती है कौन सा फॉर्म आपके लिए एप्लीकेबल है। तो जो ये वाली एरर आती है इसकी वजह से काफ़ी सारे Returns डिफेक्टिव रिटर्न हो जाते हैं, क्योंकि आप गलत ITR Form चूज कर लेते हो। आप एक सैलरीड इंडिविजुअल हो, ITR 3 ITR 4 चूज कर लेते हो तो आपकी रिटर्न डिफेक्टिव हो जाती है और आ, आपके इश्यूज आते हैं। So into a single ITR form for comments from professionals, taxpayers and stakeholders by December 15 तक हमसे कमेंट मांगे गए हैं टैक्स पेयर से, टैक्स प्रोफेशनल से कि आप कमेंट करिए कि किस तरीके से ये यूटिलिटी जो है इंप्लीमेंट में लानी चाहिए। So currently depending upon the type of person and the nature of income, taxpayer must file their income tax return using one of seven distinct form. अभी हमारे पास सात फॉर्म है, मैंने सातों आपको एक्सप्लेन कर दिया किस किस के लिए वो एप्लीकेबल। हमको हर साल एक वीडियो बनानी पड़ती है ये एक्सप्लेन करने के लिए कि टैक्स टैक्स पेयर सर समझ जाओ कि कौन सी ITR आपको फाइल करनी है, सो that आप करेक्ट ITR अपनी चूज कर सकें। तो नंबर वन से लेकर के सेवन अभी हमारी फॉर्म्स होती हैं। The current income tax return are prescribed forms and regardless of whatever a particular schedule related to them or not, the taxpayer is ex expected to read through all of the schedule even if the schedule is not applicable. This is the case. This causes the time required to submit ITR to increase, which may result in problem for taxpayer that may have been avoided. अब आप जब ITR 3 फाइल करते हो, ITR 3 फाइलिंग के टाइम पे आपके पास बहुत सारे शेड्यूल्स आते हैं, सारे शेड्यूल आपके लिए एप्लीकेबल नहीं होते। देखिए ITR 1 और 4 तो छोटी होती है, वहां तो इतने शेड्यूल्स होते नहीं है, लेकिन जब आप ITR 2, 2, 3, 5, 6 ये ITR, बड़ी ITR जब आप करते हो तो बहुत सारे एन नंबर ऑफ शेड्यूल्स आते हैं। नाउ जब आप इनकम टैक्स पोर्टल पे काम कर रहे होते हो तो वहां पे आपको सारे शेड्यूल्स में कुछ अगर नील भी है तब भी आपको वो कंफर्म तो जरूर करना पड़ता है, जिसकी वजह से वो जो टास्क है वो बहुत लेंदी बन जाता है। कॉम्प्यूटेक्स पे काम करते हो तो आपको ऐसा करने की जरूरत नहीं होती, जो इन्फॉर्मेशन है वो डालो, ऑटोमेटिकली बाकी सारी चीजें नील हो जाएंगी और आपकी रिटर्न सबमिट हो जाएगी। तो उसी टाइप का कुछ यहाँ पे काम किया जा रहा है। अगर आप यूज करते हो कॉम्प्यूटेक्स तो आपको जरूर ये चीजें आप इजीली समझ पाओगे कि क्या करने जा रही है सीबीडीटी अब। So in draft common ITR, this is now been considered the process of filing tax return is been re-examined in accordance with best practices from around the world. Best practices around the world की बात की जा रही है। वैसे इंडिया में भी बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं जो ये काम बहुत ईजिली कर देते हैं। So all of the current income tax return form with the exception of ITR 7 would be combined into a single ITR form. ये ITR 1 से लेकर 6 तक एक combined ITR form के ऊपर के रूप में ये आएंगे। On the other hand, the present ITR 1 4 will continue to be in force. ITR 1 से लेकर 4 तक जो एग्जिस्टिंग फॉर्म है वो तो रहेंगे ही रहेंगे, साथ में एक कॉमन यूटिलिटी, क्योंकि नई यूटिलिटी है, एक, एक बार में क्या पता सही बने, गलतियां हो, इसीलिए पुराने ITR 1 से लेकर 4 तक फॉर्म जो है वो तो कंटिन्यू रहेंगे, साथ में ये नई यूटिलिटी भी लेकर के आना चाहते हैं। ITR 1 से 4 और नई यूटिलिटी जो है ये दोनों मतलब साइमल्टेनियसली काम करेंगे। ऐसा नहीं है नए फॉर्म आ रहे हैं तो पुराने फॉर्म यहाँ से हट जाएंगे, बट यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि ITR 1 से 4 लिखा हुआ है तो 5 और 6 रहेंगे या नहीं रहेंगे। पढ़ते हैं पूरा एक बार, फिर समझ में आएगी हमको चीजें अच्छे से। So as a result of this modification these tax payer will have the option to file their return using either the present ITR 1 to 4 or the proposed common ITR depending on which choice is more practical for them. मेरे हिसाब से दो दो ऑप्शन देना कहीं ना कहीं कंफ्यूजिंग होगा टैक्स पेयर के लिए। अगर मेरा ओपिनियन आप ये पढ़ के मानो कि सर क्या मेरा क्या ओपिनियन है, तो मुझे नहीं लगता कि दो साइमल्टेनियस ऑप्शन। देखिए अभी आप टैक्स रिजीम की बात करते हो, ओल्ड टैक्स रिजीम, नए टैक्स रिजीम, आधे से ज़्यादा टैक्स पेयर तो उसमें ही कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या लेना है क्या नहीं लेना। अब दो फॉर्म आ जाएंगे तो मेरे हिसाब से कॉम्प्लेक्सिटी थोड़ी सी बढ़ जाएगी, तो इसको धीरे धीरे इंप्लीमेंट करें तो ज़्यादा अच्छा है, और दो दो साइमल्टेनियसली फॉर्म ना चलाएं, क्योंकि कभी कभी कंफ्यूजन आ सकती है कि सर मैंने ITR 1 तो फाइल कर दी, 4 तो फाइल कर दी, क्या कॉमन यूटिलिटी से भी फाइल करूं, और मतलब थोड़ा सा मतलब डिस्टर्बेंस यहाँ पे मेरे को लगता है कि इशू आएंगे। The draft common ITR form has been created with the intention of greatly simplifying the process for taxpayer and reducing the time required for non-business taxpayer. Because it is not necessary, the taxpayer will not be forced to view the schedule that do not apply to them. वही बात है, मैंने आपको ITR 2 और 3 के बारे में बताया, बहुत सारे शेड्यूल्स होते हैं, अब सारे शेड्यूल तो आपके ऊपर अप्लाई भी नहीं होते, लेकिन आपको अंदर जा करके देखना, देख करके कंफर्म तो जरूर करने होते हैं। तो उसी चीज़ को सिंप्लीफाई करने की कोशिश की जा रही है। ऑब्जेक्टिव शायद आप समझ रहे होंगे कि इस कॉमन यूटिलिटी का ऑब्जेक्टिव क्या है यहाँ पर। विद एन, और इसीलिए इनकम टैक्स पोर्टल आप अगर किसी टैक्स प्रोफेशनल से पूछोगे तो वो इनकम टैक्स पोर्टल को रेफर नहीं करते हैं, बोलते हैं वो बहुत लेंदी होता है, वो बहुत कॉम्प्लेक्स तो खैर नहीं है बट लेंदी बहुत होता है, क्योंकि आपको सारे शेड्यूल फिल करने हैं, सारी डिटेल्स फिल करनी है। कंपैरेटिवली जब आप कोई पेड सॉफ्टवेयर की बात करते हो, चाहे वो कॉम्प्यूटेक्स है, चाहे क्लियर टैक्स है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, वहां पर वो आपको ये एडवांटेज दे देते हैं कि सारी चीजें आपको फिल करने की जरूरत नहीं है, जो एप्लीकेबल है आपके ऊपर, आप आपको पहले एक क्वेश्चन पूछ लेंगे, आपसे 10 क्वेश्चन पूछ लेंगे कि are you salaried person और बिजनेस पर्सन या बोथ, तो वो क्वेश्चन के बेसिस पर आपका ये डिटरमिन कर लिया जाता है अपने आप की कौन सी ITR आपके लिए एप्लीकेबल है, और आपकी टेंशन खत्म हो जाती है कि आपको कौन सी ITR फाइल करनी है या फिर सारे शेड्यूल से एक ITR के सारे शेड्यूल आपको फिल करने हैं। So with an improved architecture, logic flow and increased opportunity for pre-fill information, it aimed to achieve the intelligent creation of schedule in a way that is user-friendly. In addition, it will be simpler for the income tax department to correctly reconcile data from outside source with the data that must be entered in ITR, lowering the compliance load on the taxpayer. तो आपके ऊपर जो है वो लोड भी जो है अब कम पड़ेगा कि आपको सारे शेड्यूल्स देखने हैं कि भाई। So an overview of common ITR that has been suggested is provide below. ये यहाँ पर आपको एक ओवरव्यू दिया जा रहा है, अभी फॉर्म इन्होंने नहीं बताया बट एक ओवरव्यू यहाँ पर जरूर दे दिया गया है। जैसे ही इससे रिलेटेड कोई भी फॉर्म आएगा, कोई अपडेट आएगी, सबसे पहले FinTaxPro पर मिलेगी। साथ ही में आप अपने व्यूज भी दे सकते हो, 15 दिसंबर तक बताऊंगा लास्ट में किस तरीके से आपको अपने व्यूज देने हैं इन ITR Form से related. So all tax payer must be Submitted the following data. Basic information तो आपको देनी है पार्ट ए से लेकर ई तक। A schedule for the calculation of income tax, a schedule for the calculation of total tax, information on bank account and a schedule for the payment of taxes. The ITR is tailored to each taxpayer and include the necessary schedule depending on their answer to a series of question. वैसे ये चीज़ ना अभी भी होती है, देखो पोर्टल पे आप जाओगे ना आपसे बहुत सारे, लेकिन आज दिक्कत पता है क्या है, क्वेश्चन ही जब तीस तीस पचास पचास क्वेश्चन आप पूछ लोगे तो वो क्वेश्चन को स्किप करना ही ज़्यादा बेटर समझा जाता है, और स्किप करके शेड्यूल कंफर्म कर दो, वो ज़्यादा ईजी मेथड लगता है। तो अब ये बोल रहे हैं कि वही चीज़ है कि आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि आप एक सैलरीड पर्सन हो या बिजनेस पर्सन हो या दोनों चीज़ हो सकता है ना, जॉब भी करते हो बिजनेस भी हो, दोनों चीज़ भी हो सकती है। डेप्रिसिएशन क्लेम करना चाहते हो, डेप्रिसिएशन का शेड्यूल चाहते हो, कैपिटल गेन का शेड्यूल चाहते हो, येस और नो, क्या कैपिटल गेन, क्या आपने कोई लॉन्ग टर्म असेट बेची या खरीदी बेची है लास्ट ईयर में, तो इस तरीके से आपसे क्वेश्चनर पूछा जाएगा, क्वेश्चन के बेसिस पर आपके शेड्यूल प्रिपेयर हो जाएंगे। तो ये यहाँ पर बोला गया, ठीक अच्छा मेथड है, उसके बेसिस पर आप प्रिपेयर कर लो वो चीज़ तो ज़्यादा अच्छा है। इतने सारे फॉर्म्स हटा करके अगर देखिए सबसे पहले आपसे क्या पूछा जाएगा, अपना स्टेटस बताओ भाई आप क्या हो, एक इंडिविजुअल हो, कंपनी हो, LLP हो, एओपी हो, बीओआई हो, ट्रस्ट हो, आपका नेचर क्या है, आपने नेचर सेलेक्ट कर लिया, सर मैं तो इंडिविजुअल हूँ। इंडिविजुअल के बाद सेलेक्ट करो, इंडिविजुअल हो तो आपकी क्लास क्या है, आप बिजनेस क्लास हो, सैलरी क्लास हो या दोनों हो। सर मेरे तो दोनों है, मेरा बिजनेस भी है, सैलरी से भी आती है मेरी इनकम, बोथ पे सेलेक्ट कर लो। उसके बाद पूछा जाएगा क्या कोई कैपिटल गेन किया था, कोई कोई असेट सोल्ड की थी, कैपिटल गेन हुआ है आपको लास्ट ईयर में, येस करोगे तो कैपिटल गेन के शेड्यूल आ जाएंगे, नो करोगे कैपिटल गेन के शेड्यूल खत्म हो गए। उसके बाद कोई स्पेकुलेटिव इनकम है, येस करो, अगर इंट्राडे Share Market वगैरह किया है तो येस कर दो, नहीं है तो नो कर दो। इसी तरीके से आपसे मल्टीपल क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और उनके बेसिस पर आपके शेड्यूल्स प्रिपेयर हो जाएंगे। If the respondent provide a negative response, अगर आपने नेगेटिव रिस्पॉन्स दिया है to any of the questions, he will not be shown any of the other questions that are related to that issue. मतलब एक क्वेश्चन से हो सकता है ना मल्टीपल क्वेश्चंस भी निकल करके आते हो, जैसे क्या आपकी बिजनेस की इनकम है, आपने बोला येस, तो बिजनेस में भी काफी सारे नेचर होते हैं, क्या आपकी स्पेकुलेटिव है, क्या कोई स्पेसिफाइड बिजनेस है। अगर आपने पहले ही नो कर दिया कि मेरी बिजनेस की इनकम ही नहीं है तो स्पेकुलेटिव स्पेसिफाइड को क्वेश्चन पूछने का कोई पॉइंट नहीं बनता। तो एक तरीके से ये जो आपका एआई होता है, जो एआई होता है उसको और इंप्रूव करके आपके लिए एक बेटर पर्सपेक्टिव तैयार किया जा रहा है और मेरे हिसाब से अच्छी अप्रोच है। बट हाँ, एक चीज़ जो मुझे लगती है कि दोनों फॉर्म्स को साथ में रखना कहीं ना कहीं ना आ, एक कंफ्यूजन भी आ सकती है टैक्स पेयर के लिए कि भाई मेरे पुराने फॉर्म भी है ITR 1 से 4 और ये नई कॉमन यूटिलिटी भी है। आप नई कॉमन यूटिलिटी पे काम करो अच्छे से और एक बार वो फाइनल हो जाती है तो नई यूटिलिटी को इंप्लीमेंट करो। पुराने फॉर्म वैसे भी हर साल हमारे फॉर्म तो नए आते हैं, फॉर्म तो हर साल कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत चेंजेस होता है, नए साल नए फॉर्म्स ही आते हैं। तो अगर आप इन सारे फॉर्म्स को हटा करके एक फॉर्म ही लेकर के आ जाओ जिसमें ये सारी चीज़ें कवर हो तो अच्छी बात है। और मेरे हिसाब से इंडिविजुअल के लिए ला रहे हो तो ITR 1 से लेकर 4 तक के लिए ले आओ, 5 और 6 भी आपने इसमें वैसे इंक्लूड कर दी क्योंकि वो बहुत अलग चीज़ हो जाती है। ITR 6 कंपनीज के लिए हो जाती है, वहाँ पे सेपरेट चीज़ें आ जाती है। तो पहले आप इंडिविजुअल के लिए लेकर के आओ ITR 1 से, अगर उस पर हो जाता है फिर इसके दायरे को और बढ़ाओ, ITR 5 6 को भी इंक्लूड कर दो और ITR 1 से लेकर 6 तक एक यूटिलिटी बनाओ और उसके ऊपर काम करेगा अपना आ, आ, टैक्स पेयर, और वो बहुत ईजी हो जाएगा। तो इस तरीके से आप फेस मैनर में काम कर सकते हो। तो ओ, मेरा ये सजेशन रहेगा यहाँ पे। उसके बाद पॉइंट नंबर डी है, instruction that explain how to complete the required schedule have been added in the order to make submitting the return easier. Instructions आपको वहाँ पे इंस्ट्रक्शन अभी भी आपको मिल जाती हैं थोड़ी बहुत। The new newly propose ITR has been design so that each row would never include more than one unique value. As a result, the processing of return filing will be much simplified. Next है, the utility for the ITR will release in a way that only the relevant field of the schedule are shown and the set of fields which appear more than once when necessary. They will happen once the utility is implemented. In the event that there are numerous dwelling units of instant, the यहाँ पर एग्जाम्पल दिया हुआ इन्होंने, जो मैंने आपको एक एग्जाम्पल समझाया था उसी तरीके से यहाँ पे। We can conclude on the subject by stating that a taxpayer must respond to certain question that apply to him, her and must complete just the appropriate section schedules of the common ITR form depending on his or her yes or no. This will save the taxpayer time and effort as well as relieve him of the added burden of going through all the sections of the taxpayer, uh, proposed ITR, uh, as is required under current ITR. As a result, obtaining compliance will be much easier. यहाँ पे मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा, ऑफलाइन यूटिलिटी जो होती है ना, यूटिलिटी का काम ही खत्म कर दो। ऑनलाइन पोर्टल आज की डेट में इतनी कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स डेटा हैंडल करने के लिए कैपेबल है। अगर आप ऑनलाइन ही कर दो ना, जीएसटी देखो, जीएसटी में यूटिलिटीज़ है, लेकिन जब बहुत ज़्यादा डेटा होता है तब वहाँ पे यूटिलिटी की ज़रूरत पड़ती है। तो इसी तरीके से इनकम टैक्स में यूटिलिटीज़ को ख़त्म करो, स्पेशली ITR 1 से लेकर 4 तक पोर्टल पे ही काम करवाओ सारा, वो मेरे लिए ज़्यादा अच्छा है क्योंकि एक ही जगह पे सारी चीज़ मिल रही है और वो भी कॉमन यूटिलिटी, एक ही यूटिलिटी रखो। ये क्वेश्चन आंसर वाला फॉर्मेट बहुत अच्छा फॉर्मेट है। एक बार क्वेश्चन आंसर सेलेक्ट कर लिया टैक्स पेयर ने, नेक्स्ट ईयर उसे ये पूछ लो क्या आपके स्टेटस में कोई चेंज हुआ है या नहीं हुआ है। अगर सेम स्टेटस है येस करो, सारी चीज़ें दोबारा से अप्लाई होंगी। तो ये बहुत अच्छी अप्रोच है अगर इस पर काम करते हैं तो, स्पेशली ऑनलाइन वाले तरीके पर। ऑफलाइन यूटिलिटी में क्या होता है ना, डाउनलोड करो, प्रीफिल डेटा डाउनलोड करो, फिर उसको वहाँ इंपोर्ट करो, थोड़ी सी कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाती है। ला, अभी नए पोर्टल पे जैसा कि आपको पता होगा ITR 2 और 3 जो है, पहले जो बड़ी ITR होती थी वो आपकी खाली यूटिलिटी से होती थी, लेकिन अब वो पोर्टल पे आ चुकी है। यूटिलिटी वाला जो मेथड है ना, वो थोड़ी कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाती है टैक्स पेयर के लिए, और टैक्स पेयर के लिए भी, टैक्स प्रोफेशनल के लिए भी। डाउनलोड करो, प्रीफिल डेटा लाओ, फिर चीज़ें एक बार मैच करो, तो वहाँ थोड़ी कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाती है। अगर ये पूरा प्रोसेस आपका ऑनलाइन ही हो जाए, 100% ऑनलाइन हो जाए, बहुत स्मूथ चीज़ हो जाएगी और टैक्स पेयर के लिए भी बहुत ईजी चीज़ हो जाएगी, क्योंकि यूटिलिटी डाउनलोड करना, ये करना, वो करना, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्सिटी आ जाती है एक टैक्स टैक्स पेयर के लिए जिसको नहीं पता इतनी सारी क्रिटिकल चीज़ें जो कि टैक्स लॉज के अंदर होती हैं। In annexure A you will find the draft common ITR which will be Created using the uh, aforementioned strategy also included two customized example of ITR for the firm and company which can be founded in Annexure C and D, as well as example ITR that walk reader through the process of submitting the ITR step by step in Annexure B for registration purpose. These instances have been provided. The question, schedule and instructions specified to this item are complied to document known as Annexure A. तो यहाँ पर जो बात की जा रही है कि भाई Annexure A और Annexure B के अंदर जो कंपनीज के लिए डेटा जाता है, उनके balance sheet, PNL, other information, तो वो Annexure के रूप में आपसे मांगी जाएगी। The Income Tax Department will provide the offline tool after considering the feedback from various stakeholders. And once the common ITR facility is officially released, a taxpayer who make use of such utility will have access to a personalized ITR that only contain the question and schedule that are pertain to their case. So so, अभी तो वैसे बात की जा रही है ऑफलाइन यूटिलिटी लेकर के आएंगे, क्योंकि पोर्टल पे ऑनलाइन ये सारी चीज़ें एकदम से चेंज करना आई कैन अंडरस्टैंड पॉसिबल है ही नहीं कि इतना बड़ा चेंज आप पोर्टल पे एकदम से लेकर के आओ। यूटिलिटी लेकर के आएंगे ITR 1 से लेकर 6 तक, साथ में पुरानी। लेकिन यहाँ पर एक पॉइंट समझने वाली जो है वो ये है कि ITR 5 और 6 की यूटिलिटी कॉमन जो यूटिलिटी वो कॉमन यूटिलिटी में ही इंक्लूड हो जाएगा, वो आप अलग फॉर्म नहीं आएंगे, ऐसा ये प्रेस रिलीज पढ़कर मुझको लगता है। क्योंकि यहाँ तक पे आपने देखा होगा ITR 1 से लेकर 4 तक तो रहेंगे आपके, लेकिन 5 और 6 अभी नहीं रहेंगे, तो वो देखने वाली बात होगी। रखो अभी दोनों चीज़ें साइमल्टेनियसली चलाओ तो मेरे हिसाब से ज़्यादा अच्छा। एक ईयर देखो किस तरीके का उसका फीडबैक रहता है, कैसा वो यूटिलिटी रिस्पॉन्स करती है, उसके बाद धीरे धीरे ग्रेजुअली मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये रहेगा कि अगर इसको ऑनलाइन ही शिफ्ट कर दिया जाए और ये यूटिलिटीज़ वाला किस्सा ही खत्म कर दिया जाए, स्पेशली ITR 1 और 4 की यूटिलिटी क्यों, क्या क्या पॉइंट है ITR 1 और 4 की नॉर्मल वाली यूटिलिटीज़। ITR यू के लिए is a different thing, ITR U वाला प्रोसेस भी अगर ऑनलाइन कर दिया जाए ना, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स तो है, आई कैन अंडरस्टैंड, बट अगर ये चीज़ें ऑनलाइन आ जाती है ना तो बहुत स्मूथ। GST आज की डेट में इतना ईजी क्यों है? क्योंकि उसमें जितने भी फॉर्म्स है ना 99% फॉर्म ऑनलाइन फिल कर सकता है एक टैक्स पेयर, कितना भी उसमें तो वैसे इतनी कॉम्प्लेक्सिटी होती नहीं है, इनकम टैक्स हमारा थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स ज़्यादा हो जाता है, बट जब चीज़ें ऑनलाइन होती हैं तो थोड़ा सा टैक्स पेयर कंफर्टेबल फील करता है वहाँ पर इन्फॉर्मेशन को फिल करने में, डेटा देने में, क्योंकि आजकल वैसे भी लोग इतने एक्टिव हो गए हैं इंटरनेट के ऊपर। और जहां ऑफलाइन यूटिलिटी की बात आती है वहां पे कहीं ना कहीं कभी यूटिलिटी काम नहीं कर रही, कभी कोई एरर आ रहा है, कभी डेवलपर से कांटेक्ट करो, तो वो थोड़े से इश्यूज चैलेंजेस बहुत ज़्यादा आ जाते हैं ऑफलाइन यूटिलिटीज़ के अंदर। खैर बाकी इसका किस तरीके से आपको रिप्लाई देना है, एक ईमेल आईडी है जो कि मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप अपना फीडबैक देना चाहते हो या आपका कोई पॉइंट ऑफ व्यू है इन नई common ITR से रिलेटेड तो ज़रूर दीजिएगा। आशा करता हूं आपको पूरी वीडियो समझ में आई होगी। जो नए ITR common ITR इसको बोला जा रहा है, ITR 1 से लेकर 6 तक एक common ITR offline utility के रूप में आने वाली है। तो कमेंट करके मुझे अपने सजेशन आप बताओ, अगर मुझे अच्छा लगता है तो आपके सजेशन के बेसिस पर मैं तो ज़रूर इसका रिप्लाई करूंगा ही करूंगा, आपके कमेंट्स को भी ज़रूर कंसिडर करूंगा वो रिप्लाई करते टाइम। अपने सजेशन ज़रूर दीजिए। Thank you so much guys for joining today session, have a great time, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, बाय बाय, टेक केयर।